हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं Potentiometer. आज इस क्लास में हम क्या डिस्कस करेंगे, Potentiometer होता क्या है, किस कॉन्सेप्ट पे ये बेस्ड है, कैसे ये काम करता है, वो सब चीजें, ठीक है। Let's start potentiometer. Potentiometer basically है क्या? It is a device that is used to measure potential difference accurately, ठीक है। वोल्टमीटर भी यही काम कर रहा था। वो वोल्टमीटर क्या था? वोल्टमीटर भी दो पॉइंट के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस दे रहा था और Potentiometer भी यही करेगा, बट यहां पर Potentiometer ज्यादा एक्यूरेट रीडिंग देगा as compare to voltmeter. Let's see ये दिखता कैसा है, इसके अंदर क्या-क्या कंपोनेंट्स हैं। ये चीज, इसे बोला जाता है हमारा ड्राइवर सेल। इसे क्या कहेंगे हम? ड्राइवर सेल, ठीक है। ये जो वायर आपको दिख रहा है, ये वायर होता है Potentiometer वायर। इसे क्या कहते हैं? Potentiometer वायर। ये जो वायर इसके अंदर है इसे बोला जाता है Potentiometer वायर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ पे देखते हैं Potentiometer का बेसिक सर्किट कैसा है। हमारे पास ये A B wire, A B wire क्या है? Potentiometer वायर। इसे क्या कहोगे आप? Potentiometer वायर। इसका रेजिस्टेंस आर डब्ल्यू लिख लेते हैं, इसकी लेंथ को हम एल मान लेते हैं, ठीक है। इसको कनेक्ट कर देते हैं हम एक सेल से, जिसको हमने बोला था क्या? ड्राइवर सेल। ये हो गया हमारा driver cell with E M F E and internal resistance small R, और साथ में है लगा हुआ रियोस्टेट। ये हमारा कंप्लीट हुआ क्या? प्राइमरी सर्किट। इसे बोला जाता है क्या? प्राइमरी सर्किट। ये क्या है? It's a primary circuit. इसमें सारी चीजें हमें नोन है, इसलिए हम इसे बोल रहे हैं प्राइमरी सर्किट, ठीक है। अब यहां पर बेसिकली ये सब चीजें हमारे पास क्या है? नोन। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसका सेकेंडरी सर्किट, जहां पर हमें एक अननोन सेल लगा दिया जाएगा और उसकी वैल्यू हम इस Potentiometer के यूज से निकालेंगे, ठीक है। यहां पे देखो, यहां पर हमारे पास ये हो गया एक, एक सेल, इसका emf ले लेते हैं हम ई और उसका इंटरनल रेजिस्टेंस स्मॉल आर, ठीक है। और साथ में लगा दिया गया है गैल्वेनोमीटर और इसको बोलते हैं जॉकी। पहले तो आप ये देख लो इसके सारे कंपोनेंट्स क्या-क्या हैं। पहले हमारे पास क्या है, एक प्राइमरी सर्किट। प्राइमरी सर्किट में क्या लगा हुआ है? एक ड्राइवर सेल, एक उसका इंटरनल रेजिस्टेंस और एक रियोस्टेट, और साथ में एबी वायर जिसे हम बोल रहे हैं Potentiometer वायर। ये सारी वैल्यूज हमें नोन होंगी। अ, Potentiometer वायर का रेजिस्टेंस, उसकी लेंथ, ड्राइवर सेल की value, internal resistance of the driver cell, everything it's known. अब यहां पर नीचे जो लगा हुआ है सेकेंडरी सर्किट, इसे बोला जा रहा है सेकेंडरी सर्किट। सेकेंडरी सर्किट में जो सेल लगा हुआ है उसका emf हमें नोन नहीं होगा, उसका इंटरनल रेजिस्टेंस हमें नोन नहीं होगा, पर हमको Potentiometer की हेल्प से इसका इंटरनल रेजिस्टेंस और emf निकालना है और हम इसको निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर हमारे पास ये हो गया गैल्वेनोमीटर और साथ में लगा दिया इस जे पॉइंट को जो मैंने लिखा है, it's a jockey, it's a movable end, इसको हम इस ए बी वायर पर मूव कर सकते हैं। लेट्स सी कैसे काम करता है।
ये हो गया हमारा सेकेंडरी सर्किट। अब यहाँ पे अपन एक चीज और देखते हैं। यहाँ पे अगर मैं आपको एक चीज पूछूं कि यार, अ, मेरे पास मान लो एक सेल है, मान लो इसको लेते हैं हम 100 वोल्ट्स, लेट सपोज 100 वोल्ट्स, ये हमारा ए बी जिसको हम बोल रहे थे Potentiometer वायर, ठीक है, इसको क्या बोल रहे थे हम, Potentiometer वायर। इसको ले लेते हैं मान लो 200 मीटर्स, ठीक है भाई, इसमें करंट फ्लो कर रहा है आई, इसको मैं, ये कौन सा सर्किट है, ये सिर्फ प्राइमरी सर्किट है, इसमें करंट कौन सा फ्लो कर रहा है, आई, ठीक है। 200 मीटर का वायर लगा दिया हमने Potentiometer वायर में, ठीक है, और 100 वोल्ट का ड्राइवर सेल लगा दिया। अब यहाँ पे आप देखो, अगर मैं आपसे पूछूं कि ए बी वायर के अक्रॉस कितना पोटेंशियल डिफरेंस है, तो आपका आंसर होगा सर 100 वोल्ट्स, बिल्कुल करेक्ट। अगर मैं आपसे पूछूं कि यार यहां से मैं कोई एल लेंथ का पार्ट ले लेता हूं और पूछूं कि ए से लेकर इस सी पॉइंट के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, तो आप कैसे कैलकुलेट करोगे? आप लिखोगे sir V A C should be equals to I into R A C, correct, यही लिखोगे, V is equals to I R, correct. V आपका क्या है, वी ए सी, ए सी के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस, आई जो उसमें करंट फ्लो हो रहा है, और रेजिस्टेंस आर ए सी, करेक्ट है। अब यहां पे अगर मैं लिखूं V A C is equals to I into R A C, अब आई क्या है हमारे पास, वो तो कांस्टेंट करंट जो फ्लो हो रहा है उसके अंदर, रेजिस्टेंस को आप लिख सकते हो रो एल बाय एरिया, ये हो गया हमारा वी ए सी। क्या हमारे पास इसके अंदर इस पूरे एक्सप्रेशन में I constant, resistivity constant, area constant, तो यहां पर मैं कह सकता हूं कि जो वी ए सी है it's basically directly proportional to the length of the part of that wire AC. तो यहां पे मैं कह सकता हूं कि V A C upon L is a constant value, और इसी को बोला जाता है पोटेंशियल ग्रेडियंट। मतलब अगर मैं पूछूं आपसे कि यार ये सौ, 200 मीटर का वायर जो लिया, अगर मैं पूछूं कि यार 100 मीटर पार्ट पे कितना इसका पोटेंशियल डिफरेंस होगा, तो आप बोलोगे सर 100 वोल्ट तो 200 मीटर पे है, तो 100 मीटर वायर पे कितना होगा, 50 वोल्ट, हाँ या ना। अगर मैं आपसे पूछूं कि यार इसमें 50 मीटर पे कितना होगा, तो आप क्या करोगे, इसको 1/4 कर दोगे, हाँ या ना। होगा नहीं होगा ऐसा? बिल्कुल होगा। तो यहां पर हमारे पास ये चीज हमारे पास इसे बोला जाता है potential gradient, that is potential per unit length. इसको आगे डिस्कस करते हैं और लेट्स सी, फर्स्ट लेते हैं प्राइमरी सर्किट। ये हमारा हो गया प्राइमरी सर्किट। प्राइमरी सर्किट में सब कुछ क्या है, नोन, ठीक है। अब बात करते हैं पोटेंशियल ग्रेडियंट जो अभी हम डिस्कस कर रहे थे, उसी चीज को देखते हैं। इसकी definition, across, it's a potential drop across a wire per unit length is known as potential gradient, ठीक है। अब यहां पे वही चीज, करंट आपका constant, area of cross section, ये यूनिफॉर्म वायर है तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन पे क्या रहने वाला है, कांस्टेंट। लेंथ, इसकी वायर की लेंथ, जो भी आप जिस पार्ट की आप, अ, पोटेंशियल डिफरेंस निकालना चाहते हो उसका लेंथ। तो यहां पे अगर मैं बोलूं V A B is equal to I R, और आर को आप लिख सकते हो रो एल बाय एरिया। तो यहां पे आप देखोगे कि पोटेंशियल डिफरेंस किसी भी पार्ट का, इस वायर के किसी भी पार्ट पे जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो किस पे डिपेंड करेगा, उस पार्ट की लेंथ पर। तो यहां बोल सकते हैं पोटेंशियल पर यूनिट लेंथ हमारा क्या होने वाला है, कांस्टेंट।
ठीक है भाई, इस कॉन्सेप्ट को हम बहुत आगे यूज करेंगे। आगे देखते हैं इसकी working. If a constant current basically it's flowing through a wire of uniform cross section, जो हम बात कर रहे थे, करंट आपका constant, cross section of wire कैसा है, constant, then potential drop across any length of the wire is directly proportional to the length of the wire. ठीक है, जिसकी बात अभी हमने करी थी। लेट्स सी, हमारे पास ये प्राइमरी सर्किट, ये एल लेंथ का वायर। तो अगर मैं आपसे बोलूं कि यार इस एल लेंथ का वायर का जो एल लेंथ, एल पार्ट है इसका, एल लेंथ का पार्ट, इसका अगर पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है तो आप क्या करोगे सर, आप पोटेंशियल पर यूनिट लेंथ निकाल लो और उस लेंथ जो भी है, एक्स है, वाई है, जेड है, उससे मल्टीप्लाई कर दो, तो आपको, आपको उस एक्स लेंथ का पोटेंशियल डिफरेंस मिल जाएगा। हाँ या ना? ये तो हो गया V by L, that is potential gradient, and X is the length of that part. चलो आगे बढ़ते हैं। Current flowing in the primary circuit, अब हमको उसके लिए करंट निकालना पड़ेगा। करंट क्या होता है? करंट तो बेसिकली अगर आप देखो इस सर्किट में, अगर इस सर्किट में मैं करंट निकालने के लिए बोलूं आपसे, तो आप बोलोगे सर V जो पोटेंशियल है V और आपका टोटल रेजिस्टेंस आर नेट। तो V को तो यहां पे आप EMF लिखोगे E, एंड द रेजिस्टेंस कौन कौन सा है, एक स्मॉल आर ये वाला, एक रियोस्टेट का रेजिस्टेंस आर एच और एक आर डब्ल्यू, हाँ या ना? ये आपका हो जाएगा करंट, और ये कांस्टेंट है क्योंकि आप ना स्मॉल आर चेंज कर रहे हो, ना रियोस्टेट का रेजिस्टेंस चेंज कर रहे हो, ना EMF चेंज कर रहे हो। तो आप ये बोल सकते हो ये चीज आपको नोन भी है, तो ये करंट आपको नोन होगा और ये सेम करंट इस वायर में फ्लो कर रहा है, करंट कांस्टेंट है, तो हम यहां बोल सकते हैं कि potential difference across any length of this wire is constant. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो हमारे पास पोटेंशियल ग्रेडियंट क्या होगा? पोटेंशियल ग्रेडियंट तो हमें कहां निकालना है, ए बी वायर पर। तो ग्रेडियंट का मतलब पोटेंशियल पर यूनिट लेंथ, तो आप लिखोगे वी ए बी, जो भी पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस क्या होगा, A B wire upon length of the wire, L A B, तो उसको लिख दिया मैंने लेंथ ऑफ द वायर। ठीक है, यहां पे देखो I into R W L, और बिल्कुल वैसे का वैसे जो करंट आपने ऊपर निकाला था वो, वही तो करंट इसके अंदर फ्लो कर रहा है, वो आपने लिखा इंटू आर डब्ल्यू। तो ये आपका हो गया पोटेंशियल डिफरेंस अपॉन एल, ये आपका हो गया क्या, पोटेंशियल ग्रेडियंट। बोलो बात समझ आ रही है? अब इसके अंदर चीज देख लो, सारी चीजें आपको नोन है, सब कुछ आपको पता है, आपको EMF पता है ड्राइवर सेल का, रेजिस्टेंस पता है वायर का, आपको इंटरनल रेजिस्टेंस पता है सेल का, रियोस्टेट का रेजिस्टेंस पता है, वायर का रेजिस्टेंस और लेंथ ऑफ द वायर, सब पता है आपको। तो एक known value, it depends only on the primary circuit. If we change secondary circuit then potential gradient will remain unchanged, क्योंकि हमको देख रहे हैं कि सेकेंडरी सर्किट पे तो कोई डिपेंडेंसी नहीं है, तो इसका मतलब प्राइमरी सर्किट की सारी वैल्यू आपको नोन है, तो आप पोटेंशियल ग्रेडियंट कह सकते हो ये कांस्टेंट वैल्यू किसी भी Potentiometer के लिए। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब इसका application, first to find the EMF of the cell, इसके तीन एप्लीकेशन है बेसिकली। अगर हम देखें तो इसका EMF ऑफ सेल निकाल सकते हैं, internal resistance of the cell निकाल सकते हैं, दो सेल की पोटेंशियल्स को कंपेयर कर सकते हैं, EMF को कंपेयर कर सकते हैं। ठीक है, तो first to find the EMF of the cell पहले बात करते हैं। तो इसका ये बहुत बेसिक सर्किट, अगर आप देखो आपका ये वापस मैं आपको रिमाइंड करा रहा हूं, जो सर्किट हमने पढ़ा उसके अंदर वो ई क्या था, ये था ड्राइवर सेल। क्या था ये? ड्राइवर सेल। एक ये आपका हो गया आपका इंटरनल रेजिस्टेंस उसका, और वो रियोस्टेट, ठीक है। यहां पर अब आप क्या करोगे, आपने, अ, सेकेंडरी सर्किट में लगा दिया एक emf, एक सेल, जिसको आप बोल, जिस, जो क्या है आपका अननोन वैल्यू। ये कैसी वैल्यू है? अननोन वैल्यू। देखो अब हम कैसे यूज करेंगे Potentiometer को इस emf को फाइंड करने के लिए। देखो अब हम क्या करेंगे, इस जॉकी को ए पॉइंट से मूव करते हुए कहां लेके जाएंगे, बी पॉइंट की तरफ लेके जाएंगे। कहां लेके जाएंगे? ए पॉइंट से बी पॉइंट की तरफ लेके जाएंगे। तो कहीं ना कहीं किसी ना किसी पॉइंट पे हमको क्या मिलेगा, एक नल पॉइंट, नल डिफ्लेक्शन। जैसे आपने मीटर ब्रिज में पढ़ा था, नल डिफ्लेक्शन किसे कहा जाता है, नल पॉइंट या नल डिफ्लेक्शन किसे कहा जाता है, जब गैल्वेनोमीटर की रीडिंग कितनी हो जाएगी, I G is equal to कितना, जीरो। जो इस गैल्वेनोमीटर में करंट है वो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। वो पॉइंट मैंने, पॉइंट मैंने ढूंढ लिया। अब अगर मैंने वो पॉइंट ढूंढ लिया तो इसका मतलब सेकेंडरी सर्किट का कोई करंट प्राइमरी सर्किट में नहीं जा रहा है और प्राइमरी सर्किट का कोई करंट सेकेंडरी सर्किट में नहीं आ रहा है, मतलब दोनों इंडिपेंडेंटली काम कर रहे हैं। अगर मान लो मैं कहूं यहां से करंट यार आई करंट फ्लो आया, ड्राइवर सेल से आई निकला, यहां से आया आई, इसमें कितना जाएगा, पूरा आई जाएगा। क्यों जाएगा, क्यों जाएगा? क्योंकि नीचे वाला सेल में तो करंट ही नहीं है, क्योंकि आप बोल रहे हो कि हमने वो पॉइंट ढूंढ लिया है जहां नल पॉइंट, नल पॉइंट जहां पे गैल्वेनोमीटर में करंट कितना है, जीरो। अगर गैल्वेनोमीटर में जीरो तो इस पूरी ब्रांच में, लोअर ब्रांच में करंट कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अगर इसमें करंट जीरो हो गया तो इसका मतलब क्या कि इसमें करंट नहीं है तो ऊपर वाला करंट ऊपर ही रहने वाला है, ठीक है। तो इसमें पूरे में आई करंट फ्लो कर रहा है, कांस्टेंट करंट फ्लो कर रहा है। बोलो बात समझ आ रही है? बिल्कुल करेक्ट। अब आप समझो कि यार इसमें करंट फ्लो नहीं कर रहा है। अगर मैं यहाँ पे बोल दूं यार यहाँ पे ए पॉइंट, ये वी ए है, यहाँ का पोटेंशियल कितना है वी ए, तो क्या यहाँ का भी वी ए लिख सकता हूँ? बिल्कुल लिख सकते हो, ठीक है। ऊपर भी वी ए, नीचे भी, क्योंकि बीच में कोई रेजिस्टेंस नहीं है, तो वी ए और ये भी वी ए। और ऑब्वियसली अगर रेजिस्टेंस है ना, करंट ही फ्लो नहीं कर रहा है नीचे वाले सर्किट में, तो, तो यहाँ पर आप बोलोगे, और यहाँ को मैं लिख दूं जे, तो इसको मैं लिख देता हूं अगर वी जे, तो यहाँ भी वी जे है तो यहाँ भी वी जे है। बात समझ आ रही है? तो इसका मतलब अगर मैं पूछूं आपसे कि यार ये जो ए से लेकर जे वाला पार्ट, इस लेंथ का जो पोटेंशियल डिफरेंस है, क्या वो लोअर ब्रांच के पोटेंशियल डिफरेंस के बराबर होगा? मतलब यहां से लेकर यहां तक अगर मैं लिखूं उसको वी ए जे और यहां लिखूं वी ए जे ऊपर भी, तो ये दोनों क्या बराबर ही होंगे? बिल्कुल बराबर होंगे, क्योंकि नीचे वाले सर्किट में तो करंट फ्लो हो भी नहीं रहा और यहां पे बैलेंस पॉइंट मिला हमको, तो ये बैलेंस पॉइंट मिला मतलब यहां से यहां का पोटेंशियल डिफरेंस क्या हो गया, सेम। तो अगर मैं ऊपर वाले की लेंथ की बात करूं आपसे यार इस लेंथ में कितना पोटेंशियल डिफरेंस है, तो आपको याद आएगा सर अभी ये तो आपने पढ़ा था पोटेंशियल ग्रेडियंट, तो पोटेंशियल ग्रेडियंट निकालेंगे और उसको उस लेंथ से मल्टीप्लाई कर देंगे जो लेंथ आपको मिली है, जो नल लेंथ आपको मिली है। मान लो फॉर एग्जांपल यहां पे एल है, तो पोटेंशियल ग्रेडियंट इनटू एल, ये आपका क्या हो जाएगा, पोटेंशियल ए जे।
और अगर नीचे वाली ब्रांच में देखें तो वी ए जे किसके बराबर होना चाहिए? वो emf के बराबर होना चाहिए सेल के। क्यों होना चाहिए emf के बराबर? सर आपने बताया था कि यार ये तो सेल के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है वो तो V is equals to E minus I R होता है। तो बेटा यहाँ पे तो करंट तो कितना है? जीरो। नीचे वाले ब्रांच में करंट कितना है? जीरो। तो अगर आप लिखोगे भी सही वी ए जे नीचे वाले से अगर आप लिखोगे ई माइनस आई आर तो आई तो आपका जीरो है, तो ये तो खत्म। तो वी ए जे किसके बराबर आ गया? वो आ गया आपके emf के बराबर। किसके बराबर आ गया? emf के बराबर आ गया। तो V A J is equal to potential gradient into length, और नीचे से आप देख सकते हो कि वी ए जे आपका emf के बराबर है। तो क्या मैं लिख सकता हूं EMF is equal to potential gradient जो कि आपको नोन है इनटू लेंथ जो आपने एक्सपेरिमेंट में फाइंड करी है, जो नल लेंथ आपने फाइंड करी है। तो क्या बिल्कुल लिख सकता हूं? तो इस एक्सपेरिमेंट से हमने क्या फाइंड किया? EMF of the cell using potentiometer. बोलो बात समझ आ रही है? इसमें किसी को डाउट है तो पूछो। हाँ बेटा क्या डाउट है कि अच्छा अच्छा कोई पूछ रहा है कि पोटेंशियल ग्रेडियंट कैसे निकालेंगे सर इसमें? बेटा देखो पोटेंशियल ग्रेडियंट हमें क्या पता है, किसका पोटेंशियल ग्रेडियंट है वो? Potentiometer वायर का, तो मतलब ए बी वायर का। तो आप क्या करोगे, पहले निकालोगे वी ए बी। क्या निकालोगे? वी ए बी। वो प्राइमरी सर्किट से निकल जाएगा क्योंकि लोअर सर्किट में तो करंट है ही नहीं, तो इससे मतलब भी नहीं है। तो जो करंट, अ, ड्राइवर सेल से निकला वो पूरा का पूरा प्राइमरी सर्किट में घूम रहा है, ठीक है। तो वी ए बी आप निकाल लोगे, वी ए बी आप निकाल लोगे तो V A B upon length of the wire that is L A B into ये लेंथ जो भी आपको मिली। तो क्या अब समझ आई बात कि पोटेंशियल ग्रेडियंट कैसे निकालेंगे? लाइक अपन एक एग्जांपल लेते हैं, आपको एग्जांपल ज्यादा समझ में आ जाएगा। तो पहले तो आपको ये समझ में आना चाहिए कि पोटेंशियल ग्रेडियंट कैसे निकाला जाएगा, ये इंपॉर्टेंट चीज। उसके बाद ये समझ में आना चाहिए कि हम पहले क्या कर रहे हैं, हम पहले एक नल पॉइंट ढूंढ रहे हैं। नल पॉइंट कैसे ढूंढेंगे? जॉकी को ए पॉइंट से बी पॉइंट की तरफ मूव कराएँगे और बीच में कहीं ना कहीं हमें नल पॉइंट मिल सकता है। तो नल पॉइंट अगर मिला तो मतलब ये हो गया कि गैल्वेनोमीटर में करंट जीरो, मतलब सेकेंडरी करंट, अ, सेकेंडरी सर्किट में करंट जीरो। सेकेंडरी करंट में, अ, सर्किट में अगर जीरो हो गया तो इसका मतलब जो नीचे वाला ब्रांच से आप पोटेंशियल लेकर आओगे वो तो emf के बराबर आएगा और वो emf आपका उस लेंथ के पोटेंशियल डिफरेंस के बराबर हो जाएगा। बोलो बात समझ आ रही है? तो V is equal to आपका क्या हो गया, जो पोटेंशियल ग्रेडियंट क्या है x, इसको यहाँ x मान लिया हमने, तो V बाय L हो गया। बोलो बात समझ आई? तो E is equal to X L हो गया, जैसा हमने पढ़ा। अब आप एक इसका इसके पीछे मतलब इसके साथ हम एक एग्जाम्पल करते हैं तो थोड़ा आपको एक कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। चलो let's do that example. A cell of EMF 20 volts, 20 volt का एक सेल लिया हमने, एंड इंटरनल रेजिस्टेंस 1 ओम, ठीक है। इसका सर्किट बनाते चलते हैं। यहां पर एक सेल है, कितना वोल्ट का? 20 वोल्ट का। This is a driver cell. इसका एक इंटरनल रेजिस्टेंस दिया हुआ है 1 ओम, ठीक है। Is connected to a potentiometer wire. क्या Potentiometer वायर से आपने कनेक्ट किया इसको, ठीक है। ये आपका Potentiometer वायर हो गया। ये बहुत बेसिक सर्किट, ये ए बी आपका मान लेते हैं हम एक Potentiometer वायर है, ठीक है।
ये हो गया Potentiometer वायर, ठीक है। अब इस, ये भी दिया हुआ है कि इस Potentiometer वायर का रेजिस्टेंस 9 ओम है और उसकी लेंथ 10 मीटर्स है, ठीक है भाई। इसमें करंट आई फ्लो हो रहा होगा। Then find the potential gradient. सबसे पहले तो फाइंड करते हैं पोटेंशियल ग्रेडियंट, क्या होगा इसका पोटेंशियल ग्रेडियंट। तो हमें पता है कि पोटेंशियल ग्रेडियंट होता क्या है, पोटेंशियल पर यूनिट लेंथ। अगर करंट कांस्टेंट है, वायर का area of cross section constant है, तो हम डायरेक्टली लिख सकते हैं कि V बाय एल क्या होगा हमारा कांस्टेंट। किस, तो यहां पर आप देखो हम ग्रेडियंट निकालेंगे, potential gradient is equals to V A B, जो Potentiometer वायर की अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस है, upon the length of the wire A B. ये तो अब आप देखो वी ए बी निकालना है आपको। अब वी ए बी निकालने के लिए मुझे क्या निकालना पड़ेगा, current, current into R A B upon length of A B. क्या बात समझ आ रही है, क्या बात समझ आ रही है आप लोगों को? अब आप देखो करंट कैसे निकाला जाएगा। ये सर्किट में एक बहुत बेसिक सर्किट हो गया जो आपको करंट हम यहां से निकाल लेंगे कि यार पोटेंशियल डिफरेंस तो है 20 वोल्ट्स और नेट रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, आर नेट लिख देता हूं अभी आपको ताकि इजी समझ आएगा कि भाई 20 आर नेट कितना हो जाएगा, 1 प्लस 9 दैट इज 10, तो 20 अपॉन 10 तो हो गया आपका 2 एम्पियर। तो करंट तो इसको प्राइमरी सर्किट में फ्लो हो रहा है 9 एम्पियर करंट फ्लो, सॉरी 2 एम्पियर करंट फ्लो हुआ। अब यहां करंट कितना फ्लो हुआ, 2 एम्पियर। अब 2 एम्पियर, रेजिस्टेंस कितना है ए बी वायर का, 9 ओम, लेंथ कितनी है 10, तो क्या हमारे पास आ गया 18 अपॉन 10, तो इसका आंसर आ गया 1.8 वोल्ट्स पर मीटर। अब आप ये समझो, ये तो आपने निकाल लिया पोटेंशियल ग्रेडियंट, इसका सिग्निफिकेंस क्या है, क्या चीज है ये बेसिकली। देखो अगर आप बोल रहे हो पोटेंशियल, अ, जो ग्रेडियंट आया 1.8 वोल्ट्स पर मीटर, इसका मतलब हर मीटर पर आपको कितना डिफरेंस मिलने वाला है, आपको मिलने वाला है 1.8 वोल्ट का। कितना, 1.8 वोल्ट का। अगर मैं आपसे बोलूं भाई 2 मीटर बताओ, इसको 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे, 3 मीटर का बताओ, इसको 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे। अगर बोलूं 10 मीटर का बताओ तो 10 से मल्टीप्लाई कर दोगे। हाँ या ना बोलो, बात समझ आ रही है? इस, इसमें किसी को कोई डाउट है तो पूछो, एकदम क्लियर है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। चलो आगे बढ़ते हैं और इस पे एक सवाल करते हैं, बढ़िया। A cell of 2 volts is connected with a wire of length 10 meters and a resistance of 40 ohm in the primary circuit. साथ साथ अपन क्या करते हैं, डायग्राम बनाते चलते हैं कि हमको बोला गया भैया एक ड्राइवर सेल वो कितने हैं, 2 वोल्ट्स का, ठीक है, और ये एक Potentiometer वायर ए बी, ये आपका Potentiometer वायर ए बी, इसकी लेंथ दी हुई है, इसका रेजिस्टेंस दिया हुआ है कितना, 40 ओम, और उसकी लेंथ दी हुई है 10 मीटर्स, ठीक है। तो हमारा Potentiometer वायर हो गया 10 मीटर्स का, उसका रेजिस्टेंस हो गया 40 ओम, और आपका ड्राइवर सेल हो गया 2 वोल्ट्स।
तो हम यहीं पर अगर देखें तो निकाल सकते हैं क्या, पोटेंशियल ग्रेडियंट। पोटेंशियल ग्रेडियंट हमारा क्या हो जाएगा, पोटेंशियल ग्रेडियंट हो जाएगा हमारा कितना, पूरा का पूरा दो वोल्ट कहाँ है हमको, ए बी वायर पर, तो V A B upon length A B. अब वी ए बी कितना है हमारे पास, वो टू वोल्ट्स है, लेंथ ए बी कितना है, वो टेन है, तो ये कितना हो गया पॉइंट टू वोल्ट्स पर मीटर। तो इसका मतलब ये हो गया इस Potentiometer का जो पोटेंशियल ग्रेडियंट आया वो कितना, पॉइंट टू वोल्ट्स पर मीटर। हर मीटर पे आपको कितना मिलने वाला है, पॉइंट टू वोल्ट्स का पोटेंशियल डिफरेंस मिलने वाला है। करेक्ट है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब इसमें आगे बोला गया this setup is used to measure an unknown EMF of cell of internal resistance point two ohm. तो हमारे पास एक और सेल जो कि अननोन emf उसका बताया और उसका इंटरनल रेजिस्टेंस कितना है, पॉइंट टू ओम, गैल्वेनोमीटर और साथ में ये जॉकी, ठीक है। और बोला कि जो हमारी नेट, इसकी जो बैलेंसिंग लेंथ है वो कितना आया, फोर मीटर। ये क्वेश्चन में गिवन है हमको। Driver cell two volt, length of the potentiometer wire ten metres, resistance of potentiometer wire forty ohm, और आपका जो अननोन emf है उसको मैंने मान लिया ई, और उसका इंटरनल रेजिस्टेंस दिया हुआ है कितना, पॉइंट टू ओम। चलो अब आगे बढ़ते हैं। अब अगर मान लो ये बैलेंसिंग लेंथ है, अगर ये बैलेंसिंग लेंथ है तो इसका मतलब आईजी कितना होगा, वो तो जीरो ही होने वाला है। इस वाली ब्रांच में करंट कितना होगा, जीरो होगा। हाँ समझ आ रहा है ये बात, किसी को कोई डाउट इसमें? चलो अब आगे बढ़ते हैं और लिखते हैं यहाँ पे क्या, ये हमारा वी, इसको इस पॉइंट को मान लेते हैं हम जे, तो ये, अगर ये जे है तो V A J should be equals to, अगर ये भी ए मान लेते हैं और इस पॉइंट को एक्स मान लेते हैं, वी ए एक्स, ये वाला जो पोटेंशियल डिफरेंस है ए जे के अक्रॉस किसके बराबर होना चाहिए, ए एक्स के बराबर होना चाहिए, ठीक है। तो वी ए जे कितना है, वो तो फोर मीटर Potentiometer वायर का जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो कितना आएगा, पोटेंशियल ग्रेडियंट इनटू कितना, लेंथ कितनी आई, एल, मैं ले लेता हूं ए जे, ठीक है। तो ग्रेडियंट कितना हो गया पॉइंट टू, अभी आपने कैलकुलेट किया, लेंथ ए जे आपको दी हुई है फोर, तो ये आ गया पॉइंट एट वोल्ट्स। यहां का डिफरेंस कितना, ए और जे के बीच का जो पोटेंशियल डिफरेंस आया वो कितना आया, पॉइंट एट वोल्ट्स। तो यार यहां से यहां का डिफरेंस आ गया पॉइंट एट वोल्ट। तो मतलब नीचे, नीचे वाले सर्किट में आप देखोगे तो ए एक्स के बीच में भी, ए और एक्स का जो पोटेंशियल, ए एक्स जो पोटेंशियल डिफरेंस है वी ए एक्स, ए और एक्स के बीच में कितना होना चाहिए, पॉइंट एट वोल्ट्स ही होना चाहिए। और वी ए एक्स को मैं लिख सकता हूं क्या, E minus I R one, इसको मान लेते हैं इसके अंदर करंट आई वन है जो कि आपको पता है वो जीरो है, ठीक है। तो ये आई वन आर वन, इसको ले लेते हैं आर वन, तो ये हो गया हमारे पास कितना, पॉइंट एट वोल्ट्स। तो यहां पर आई वन जीरो, तो ये तो जीरो हो गया, तो emf आपका कितना आ गया, आपका आ गया पॉइंट एट वोल्ट्स।
बोलो, समझ आ गया? इसमें किसी को कोई डाउट है तो पूछो। इसमें किसी को डाउट, हमने क्या किया, हमने बेसिकली किया ऊपर वाली ब्रांच में अगर देखें तो ए जे का पोटेंशियल, जो Potentiometer वायर के अक्रॉस आया था 4 मीटर के अक्रॉस, वो आया 0.8 वोल्ट। नीचे जस्ट उसके नीचे देखा सेकेंडरी सर्किट, तो अगर आई जी जीरो है तो वी ए एक्स और वी ए जे तो बराबर है, और वी ए एक्स कितना हो जाएगा, ई एम एफ के बराबर हो जाएगा। तो आप सीधे सीधे बोल सकते थे ई एम एफ किसके बराबर आ जाएगा, वी ए जे के बराबर, दैट इज 0.8 वोल्ट्स। ठीक है, इज द आंसर। इसमें किसी को कोई डाउट, कोई डाउट है तो पूछ सकता है। चलो ओके।